Hello friend, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने पेटीएम ऐप में UPI ID को चेंज कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, अगर आप अपने पेटीएम ऐप में UPI ID change करना चाहते हैं, यानी कि अपने पेटीएम ऐप में एक नया UPI ID बनाना चाहते हैं, तो किस तरीके से बना सकते हैं फ्रेंड, जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो बस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक कर देना और चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अब मैंने देर किए चलते अपने फ़ोन के स्क्रीन पे और जानते हैं इस ट्रिक को।
देख सकते हैं हम अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुके हैं और अब आपको यहाँ से बताएंगे कि कैसे आप अपने पेटीएम ऐप में UPI ID को चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड, इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जैसा कि देख सकते हैं हम अपने फ़ोन में पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर चुके हैं और आ चुके हैं पेटीएम एप्लीकेशन की होम स्क्रीन पे। फ्रेंड, यहाँ पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे बताएंगे कि UPI ID कैसे चेंज करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मेरा UPI ID यहाँ पे देख सकते हैं, जो पेटीएम में अभी प्रेजेंटली में एक्टिवेट है वो है एस बैंक का। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले मेरा मोबाइल नंबर है, उसके बाद @ है, उसके बाद P है, उसके बाद T है, उसके बाद S है। तो यानी कि मैं एस बैंक का अभी तक UPI ID use कर रहा हूँ अपने पेटीएम एप्लीकेशन में। तो मैं इसे चेंज करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि किसी अदर बैंक का यहाँ पे UPI ID activate हो जाए। तो कैसे करना है फ्रेंड, इसके लिए आपको करना क्या है फ्रेंड, इसे चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले ऊपर साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड, तो सबसे पहले ऊपर साइड देखेंगे तो आपका प्रोफाइल देखने को मिलेगा। उसके आगे आपका पेटीएम में जिस नाम से आईडी बना होगा वो नाम देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे की साइड देखेंगे तो यहाँ पे UPI ID आपको देखने को मिल जाएगा। उसके और नीचे देखेंगे तो यहाँ पे बारकोड आपका देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपका बैंक देखने को मिल जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग देखने को आपको मिल जाएंगे जो पेटीएम में रहते हैं। तो आपको अपने पेटीएम में जो UPI ID है उसे चेंज करने के लिए आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे देखेंगे तो एक ऑप्शन दिखाई देगा UPI payment setting, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप UPI payment setting पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा फ्रेंड। उसके बाद आप नीचे की साइड देखेंगे तो नीचे की साइड यहाँ पे आपका बैंक देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे जितने भी बैंक आपके पेटीएम में मतलब कि आपने ऐड किए होंगे वो सभी बैंक यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे अपने पेटीएम में दो बैंक मतलब कि ऐड किया हूँ तो दोनों बैंक यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि फर्स्ट में है पंजाब नेशनल, सेकंड में है इंडियन बैंक, तो दोनों बैंक यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब बात आ रही है कि UPI ID change कैसे करना है। तो ऊपर साइड सबसे फर्स्ट में देखेंगे तो यहाँ पे मेरा UPI ID देखने को मिल रहा है और एस बैंक का UPI ID है। तो इसे चेंज कैसे करना है, इसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड, उसके ठीक सामने देखेंगे तो यहाँ पे आपको व्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड, तो आपके सामने फिर से इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड यहाँ पे फर्स्ट में आपका जो भी एक्टिवेट होगा UPI ID वो फर्स्ट में यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार ही बैंक का UPI ID देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट में है SBI, second में है HDFC, और यहाँ पे जो अभी प्रेजेंटली में मैं यूज कर रहा हूँ एस बैंक का वो भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे एक्सिस बैंक का भी यहाँ पे UPI ID देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे बात आती है कि हमें जैसे कि हमें यूज करना है SBI bank या HDFC bank का, तो इन सभी बैंक का अगर हम UPI ID use करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड आपको करना क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे उसके सामने देखेंगे एक्टिवेट का ऑप्शन है, तो आप जैसे ही SBI bank का यूज करना चाहते हैं तो SBI वाले बैंक पे क्लिक करना है, यानी कि उसके सामने जो एक्टिवेट का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे एक्टिवेट वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे एक्टिवेट होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे HDFC bank है तो यहाँ पे भी इस पर भी हम क्लिक कर देते हैं, तो यहाँ पे HDFC bank का भी यहाँ पे UPI ID यहाँ पे एक्टिवेट हमारे Paytm में हो जाएगा। तो इस तरह के यहाँ पे देख सकते हैं हो चुका है। यहाँ बात आती है कि चारों बैंक का यहाँ देख सकते हैं एक्टिवेट हो चुका है, मतलब कि UPI ID। अब इसे चेंज कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पे ऊपर साइड देखेंगे अभी तक यहाँ पे एस बैंक का ही हमारे Paytm ऐप में एक्टिवेट है UPI ID, तो इसे चेंज करना है। तो इसे चेंज करने के लिए फ्रेंड क्या करना है कि ऊपर साइड देखेंगे यहाँ पे ठीक उसके ठीक सामने थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे की साइड देखेंगे चेंज प्राइमरी UPI ID का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे तीन बैंक का यहाँ पे जो अभी यूज नहीं कर रहे हैं तो तीनों बैंक का यहाँ पे UPI ID देखने को मिल रहा है। तो जिस भी बैंक का आप UPI ID लगाना चाहते हैं, अपने Paytm में एक्टिवेट करना चाहते हैं, उस बैंक पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं HDFC bank का यूज करना चाहता हूँ तो HDFC bank पे इस तरीके से यहाँ पे टिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ फ्रेंड। प्रोसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डन कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं HDFC bank का यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है हमारे Paytm application में। तो इस तरीके से आप अपने Paytm application में UPI ID को चेंज कर सकते हो। तो फाइनली आप लोग समझ चुके होंगे कि कैसे आप अपने Paytm application में UPI ID को चेंज कर सकते हो फ्रेंड। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक कर देना और हमारे चैनल पर नए आए तो फ्रेंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।